हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सब लोग में शीतर और आप सब का स्वागते मेरे चैनल श्रीशिक्षा क्लासेस में क्लास नाइन सोशल साइंस चेप्टर नमबर वन राइज ओब ब्रिटिश रूल इंडिया पार टू में हमने देखा था दे बैटल ओफ प्लासी जिसमें हमने देखा था कि ब्रिटिश इस इंडिया कंपणी ने कैसे सिराज दोला के कमांडर मीर्जाफर को ये लालच देकर अपनी तरफ कर लिया था कि कि हम तुम्हें बंगाल का नवाब बना देंगे चले वापस आते कि दे बैटल ओफ बकसर जिसमें मीर्जाफर को ब्रिटिश इस इंडिया कंपणी ने बंगाल का नवाब तो बना दिया था और दुसरी तरफ मीर्जाफर इस इंडिया कंपणी को पुरे सा मात्रा में धन देता रहा जिसकी वज़े से ब्रिटिश इस नवाब की गदी से हटा कर मिर्कासिम को बंगाल का नवाब बना दिया अब यह होता है कि मिर्कासिम मीर्जाफिर के कंपैरिजन में अच्छा खासा महत्वा कांशी और शक्तिशाली निकलता है और यह वो अपनी कामों से प्रूफ कर देता है तब ब्रिटिश इस इंडिया और तब वहाँ पर मुगल एंपरर शाहालम भी पहुशता है तब उन तिनोंने प्रिटिश इस इंडिया के खिलाफ युद करने का डिसाइड कर लेते हैं लब मिर्कासिम शाहालम और अवाब का नवाब शुजोदुल्ला इन तिनोंने ब्रिटिश इस इंडिया कंपनी के कर दिया होता है एडबक्सर 22 ओक्टोंबर 1764 में ब्रिटिश इस इंडिया कंपनी और उनाइड़ आर्मी का आमना सामना होता है जहाँ पर उनाइड़ आर्मी लॉस्ट होती है मतलब हाँ मिर्कासिम का सपना यही पर चकना चुर होता है और ब्रिटिश इस इंडिया कंपनी को दिवानी राइट्स मतलब एक तरह से रेवेंड्यू कलेक्ट करने का अधिकार मिल जाता है बंगाल मद्रास और बिहार से यहाँ पर मिर कासिन के सपने चकना चुरू होने के पिछे कहीं ना कहीं शाहय आलम और शुजवदुला का ही हाथ होता है खेर छोड़िये यह बहु अधियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई